हेलो traders, I hope आज का भी दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन बीता होगा, क्योंकि आज भी मैक्सिमम इंट्राडे स्टॉक में हम लोगों ने टारगेट को अचीव किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक था टाटा पावर, जिसके अंदर आज हम लोग को बहुत ही शानदार यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और उसके बाद ये इजीली अपने सारे टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा इंट्राडे स्टॉक था जेएसडब्ल्यू स्टील। हम लोग देख सकते हैं कि आज इसके अंदर भी ब्रेकडाउन आने के बाद में कंटिन्यूअस एक फॉलिंग प्रेशर हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आया है। तो I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर एक बेहतरीन ट्रेड को जरूर एग्जीक्यूट किया होगा। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था एसीसी, और एसीसी के अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और फिर ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। एसीसी ट्रेडर्स आज मेरे लिए पर्सनल फेवरेट इंट्राडे स्टॉक था, क्योंकि अगर हम लोग इसको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो फर्स्ट फाइव मिनट में हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा हम लोग को कैंडल का क्लोजिंग देखने के लिए मिला था। सेकंड कैंडल में हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बहुत ही अच्छी तरह से रीटेस्टिंग लिया था और उसके बाद जो फर्स्ट फिफ्टीन मिनट का कैंडल बना था वो भी अपने इस सपोर्ट के नीचे में ही बना था। तो इसका मतलब था कि यहाँ पर हम लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते थे और उसके बाद कंटिन्यूअसली इसके अंदर हम लोग को एक फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था इन्फोसिस। इन्फोसिस के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को हल्का सा गैप डाउन ओपनिंग देखने के लिए मिला था और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि फिर से ये जाकर के अपने इसी लेवल को क्लेम किया, फिर यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और उसके बाद ये भी अपने टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था आज के लिए कोटक बैंक। कोटक बैंक के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग को सिमिलर चीज होते हुए नजर आया। स्टार्टिंग के कुछ देर तक इसके अंदर बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला था और उसके बाद यहाँ पर हम लोग को कंटिन्यूअस सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया है और ये जाकर के अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था जयकॉर्प, जिसके अंदर आज हमारा एकमात्र एसएल हिट हुआ है, क्योंकि इसके अंदर भी ट्रेडर्स बहुत ही अच्छा ब्रेकडाउन हम लोग को देखने के लिए मिला था, लेकिन उसके बाद यहाँ से इसके अंदर एक रिवर्सल क्रिएट हुआ और ये जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। तो जयकॉर्प आज हमारे लिए एकमात्र लूजिंग इंट्राडे स्टॉक रहा है, बाकी सारे इंट्राडे स्टॉक में हम लोगों ने अपने टारगेट को सक्सेसफुली अचीव किया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स मैंने रिलायंस का भी chart analysis आप लोगों के साथ शेयर किया था, जिसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था। हल्का सा गैप डाउन ओपनिंग के कारण हम लोग को इसके अंदर एंट्री देखने के लिए नहीं मिला। अगर आप में से किसी ने इसके अंदर कोई ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था बजाज फिनसर्व। I hope इसके अंदर आज आप में से किसी ने भी कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं किया होगा, क्योंकि ट्रेडर्स पिछले वीडियो में मैंने आप लोग क्लियरली बताया था कि फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में प्रॉपर क्लोजिंग आने के बाद ही हम लोग ट्रेड को इनिशिएट करेंगे। साथ ही में ट्रेडर्स कल जितने लोगों ने लाइव डिस्कशन क्लास को अटेंड किया था, I hope उनमें से तो कम से कम किसी ने भी इसके अंदर कोई ट्रेड नहीं लिया होगा, क्योंकि कोई भी ब्रेकआउट हम लोग को इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिला है। तो ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि मैक्सिमम इंट्राडे स्टॉक में आज भी हम लोगों ने टारगेट को अचीव किया है। कल जो लाइव डिस्कशन क्लास मैंने आप लोगों के लिए रखा था और जितने भी लोगों ने उसे अटेंड किया था I hope कि उन लोगों को आज लाइव मार्केट में कुछ ना कुछ बेनिफिट जरूर मिला होगा क्लास को करने से ही। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप लोगों को मैंने प्रॉपर एंट्री लेना सिखा दिया था, बस एंट्री का सेकेंड पार्ट बच गया था हम लोग का, यानी कि कब हम लोग को डायरेक्ट एंट्री प्लान करना है बिना कैंडल का क्लोजिंग देखे हुए। वो चीज ट्रेडर्स मैं आप सभी लोगों को अपने नेक्स्ट क्लास में सिखाऊंगा, कभी टाइम मिलेगा तो। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो पसंद आ रही होगी। इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो इतनी बेहतरीन intraday analysis के लिए प्लीज चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग चाहे तो फ्री टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में कुछ इंट्राडे अपडेट्स, साथ ही में कुछ इंट्राडे chart analysis भी शेयर करता हूँ। जैसे कि आज भी मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पर आईटीसी और एलआईसी का chart analysis शेयर किया था और एलआईसी के अंदर तो ट्रेडर्स जब रीटेस्टिंग हो गया था उसके बाद मैंने चार्ट को शेयर किया था और फिर इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा फॉलिंग प्रेशर हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आया है। और ट्रेडर्स अगर बात करें आईटीसी का तो आईटीसी के भी अंदर हम लोग को एक अच्छा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और उसके बाद इस तरह के भी मार्केट में इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि हल्का सा बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिला है। तो इसीलिए अगर आप लोग चाहे तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही में ट्रेडर्स मैं चाहूंगा कि आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज आप लोगों ने कौन कौन से intraday stocks के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था, साथ ही में कल कितने लोगों ने लाइव डिस्कशन क्लास को अटेंड किया था और उन लोगों को क्या सीखने के लिए मिला है। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक रहेगा कैस्ट्रॉल इंडिया। इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है। स्टॉक के अंदर आज हम लोग को एक बहुत ही बियरिश मोमेंटम भी देखने के लिए मिला है। तो अगर यही मोमेंटम कल भी कंटिन्यू रहता है और ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा दूसरा इंट्राडे स्टॉक रहेगा आदित्य बिरला फैशन। आदित्य बिरला फैशन के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि आज हम लोग को हल्का सा बियरिश मोमेंटम इसके अंदर भी देखने के लिए मिला है। स्टॉक जो है वो अपने इस ट्रेंड लाइन के आसपास में आकर के क्लोजिंग दिया है, जो कि इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। साथ ही में ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो भी इसके लिए बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। पहले ये इसी जोन पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, फिर इसके ब्रेकआउट आने पर हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा इसके अंदर मोमेंटम जनरेट हुआ है और अब ये सेम जोन इसके लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का भी काम कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो फिर हम लोग डबल कंफर्मेशन के साथ इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा अंबुजा सीमेंट्स। अंबुजा सीमेंट्स के अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को कंटिन्यूअसली एक फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया है। इनफैक्ट जितने भी अडानी के स्टॉक्स थे आज कंटिन्यूअसली उनके अंदर हम लोग को फॉलिंग मोमेंटम देखने के लिए मिला है। तो अगर यही मोमेंटम कल भी कंटिन्यू रहता है और अगर ये अपने इस क्रूशियल सपोर्ट को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है। क्योंकि ट्रेडर्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न भी यहाँ पर बनते हुए नजर आएगा। तो इसीलिए आप लोग कल के लिए इसे भी अपने रडार पर जरूर रखिएगा। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा आईटीसी। आईटीसी के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स इस तरह के मार्केट में भी आज आईटीसी के अंदर हल्का सा बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिल रहा था। हम लोग देख सकते हैं कि शॉर्टर टाइम फ्रेम में ऑलरेडी आईटीसी के अंदर आज हम लोग को एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस क्रूशियल रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मोमेंटम हम लोग आईटीसी के अंदर भी कैच आउट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा आईजीएल। आईजीएल के अंदर भी ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है। स्टॉक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि बार बार इसी ट्रेंड लाइन से हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट होते हुए नजर आता है। साथ ही में ट्रेडर्स ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया है ये भी इसके लिए क्रूशियल सपोर्ट का कल काम करेगा। तो अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो इसके अंदर भी हम लोग डबल कंफर्मेशन के साथ अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा एलआईसी। एलआईसी के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को चैनल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है और स्टॉक जो है वो इसी चैनल पैटर्न में खुद को बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर रहा है। लेकिन ट्रेडर्स जैसा कि आज मैंने आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में अपने टेलीग्राम चैनल पर भी शेयर किया था, एलआईसी शॉर्टर टाइम फ्रेम में यहाँ पर आज हम लोग को ब्रेकआउट दिखला चुका है और उसके बाद ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन भी होते हुए नजर आ चुका है। तो ऐसे में ट्रेडर्स कल अगर ये अपने इस मेन सपोर्ट को ब्रेक करता है जिसको ये पिछले दो तीन महीना से फॉलो कर रहा है, तो फिर हम लोग को इसके अंदर एक और अच्छा खासा फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ सकता है। लेकिन ट्रेडर्स जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए लगभग बाईस मई से ही सपोर्ट का काम कर रहा है, तो इसीलिए इसका ब्रेकडाउन देना इसके लिए उतना ज्यादा आसान नहीं रहेगा। मार्केट के अंदर वीकनेस होगा तभी हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलेगा और प्रॉपर ब्रेकडाउन आने के बाद ही आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। तो I hope traders आप लोग इस बात को जरूर अपने ध्यान में रखिएगा और इनफैक्ट एलआईसी ही नहीं किसी भी इंट्राडे स्टॉक में आप लोग को एंट्री लेने से पहले प्रॉपर ब्रेकडाउन का वेट कर लेना है। कम से कम फाइव मिनट के अंदर आप लोग को कैंडल का क्लोजिंग देखने के लिए मिल जाएगा सपोर्ट के नीचे या फिर रेजिस्टेंस के ऊपर में, तभी आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। और आज ट्रेडर्स मार्केट के अंदर ऑलरेडी हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिल चुका है। कल एक्सपायरी भी है तो हो सकता है कि हल्का सा साइडवेज मोमेंटम देखने के लिए मिले, तो उस केस में ट्रेडर्स हम लोग ट्राई करेंगे कि कम से कम अपने ट्रेड को इनिशिएट करें और जहां पर हम लोग को अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिल रहा है वहीं पर अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट करें। इंट्रा ट्रेडिंग के अंदर ट्रेडर्स जीरो सम रूल लागू होता है, यानी कि अगर हम लोग प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई लॉस कर रहा होगा और वही लॉस हमारे पास एज अ प्रॉफिट के रूप में आता है। और अगर हम लोग लॉस कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉफिट भी बुक कर रहा होगा। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग अपने पिछले एक वीक का पीएनएल चेक करके देखिए क्या आप लोग प्रॉफिटेबल है या फिर नहीं प्रॉफिटेबल है। पिछले एक वीक में मैंने अपनी तरफ से बहुत ही ज्यादा ट्राई किया है कि आप लोगों को मैं हर एक चीज को अच्छे से डिटेल में समझा पाऊं। आप लोगों के लिए लाइव क्लास भी रख दिया है। लाइव मार्केट में भी जितने भी लोग मुझसे सजेशंस या एडवाइस मांगते हैं उन सभी को मैं लाइव मार्केट में भी हेल्प प्रोवाइड कर रहा हूँ। I hope मेरा जो हेल्प है वो उन लोगों को पसंद आ रहा होगा। मैंने अपना हर एक कॉन्टैक्ट डिटेल आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है ताकि आप लोगों को कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन आ रही है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। तो इससे ज्यादा ट्रेडर्स मैं आप सभी लोगों के लिए अभी कुछ भी नहीं कर सकता हूं। आगे चल करके हम लोग लाइव स्ट्रीम भी करेंगे इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर, तो हो सकता है कि उससे भी आप लोगों को थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलेगा। लेकिन तब तक के लिए आप लोग प्लीज प्रॉपर ब्रेकडाउन पर ही अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिए और स्टॉप लॉस को प्लीज फॉलो किया कीजिए। तो चलिए ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ते हैं, कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा पेटीएम। पेटीएम के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है। साथ ही में यहाँ पर ट्रेडर्स अगर आप लोग ध्यान से देखिएगा तो हल्का सा आप लोग को head and shoulder pattern create होते हुए नजर आएगा। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को पेटीएम के अंदर भी कैच करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा सन फार्मा। सन फार्मा के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स ये खुद को इस ट्रायंगल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैच कर सकते हैं। वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को याद दिलाना चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक्स को खोजने में। साथ ही में ट्रेडर्स अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा टेकेम। टेकेम के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि सिमिलर टू एलआईसी यहाँ पर भी हम लोग को एक चैनल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक जो है वो अपने आप को इसी चैनल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर चुका है और आज यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि लास्ट के इंट्राडे सेशन में हल्का सा यहाँ पर अच्छे वॉल्यूम के साथ में हम लोग को सेलिंग प्रेशर भी क्रिएट होते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन कर जाता है, तो फिर हम लोग को एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए आप लोग टेकेम को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा एल एन टी, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है। एल एन टी ट्रेडर्स बार बार आकर के इसी जोन पर सपोर्ट लेते हुए भी हम लोग को नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये जोन हम लोग को ब्रेक होते हुए दिखता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है। और साथ ही में ट्रेडर्स अगर यहाँ पर ब्रेकडाउन आता है तो स्टॉक डेफिनेटली ये जो गैप क्रिएट हुआ है उसको फिल करने का ट्राई करेगा। इसीलिए हमारा जो फाइनल टारगेट है वो 2856 के आसपास में रहने वाला है। बाकी आप लोग फर्स्ट टारगेट पर भी कम से कम 50 टू 70% प्रॉफिट जरूर बुक कर लीजिएगा मार्केट कंडीशंस को देखते हुए। और उसके बाद ट्रेडर्स अपने स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करके अपने कॉस्ट जोन के आसपास में ला करके रख दीजिएगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है कैसे करना है तो आप लोग लाइव मार्केट में मुझसे भी सजेशन ले सकते हैं। आज ट्रेडर्स थोड़ा सा लेट रिप्लाई आप लोगों को देखने के लिए मिला होगा क्योंकि बहुत ही लोगों का मुझे मैसेज आ रहा था, तो इसके लिए भी कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। तो अगर आप लोग कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, नहीं तो मैं अपनी तरफ से पूरा ट्राई कर रहा हूं कि आप सभी लोगों के मैसेज का रिप्लाई मैं कर पाऊं, वो भी टाइमली। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा आखिरी इंट्राडे स्टॉक रहेगा आइसर मोटर्स। आइसर मोटर्स के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न यहाँ पर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिला था और उसके बाद यहाँ पर कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेशन भी हो चुका है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैच आउट कर सकते हैं, क्योंकि ट्रेडर्स इस सेक्टर के अंदर आज हम लोग को हल्का सा स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला है, उतना बड़ा कोई भी फॉल भी नहीं आया है। तो इसीलिए आइसर मोटर्स को भी आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। तो कल के लिए आप लोग इन सारे इंट्राडे स्टॉक्स को अपने रडार पर रख सकते हैं। और ट्रेडर्स इन सब के अलावा अगर किसी भी अदर स्टॉक के अंदर मैं कोई भी ट्रेड इनिशिएट करता हूँ या कोई भी अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिलता है तो उसकी एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। और साथ ही में ट्रेडर्स लास्ट में ये भी मैं बतलाना चाहूंगा कि अभी भी कुछ लोग प्रीमियम ग्रुप के लिए इंक्वायरी कर रहे हैं, तो ट्रेडर्स मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है, इनफैक्ट एक वीडियो भी आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिया है कि मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ट्रेडर नहीं हूं, तो इसी कारण से मैं कोई भी प्रीमियम ग्रुप आप लोगों के लिए नहीं बना सकता हूं जहां पर मैं आप लोगों को बाई और सेल रिकमेंडेशन दे सकूं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आई होप कि आप लोग लर्निंग पर ज्यादा फोकस कीजिएगा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन होने पर। तो इसी के साथ हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। आई होप आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। धन्यवाद।